सो हे गाइस, कैसे हो आप लोग? आई होप सब भाई मस्त होंगे। तो यार आज की वीडियो में ना मैं आपको कुछ इस टाइप का बैकग्राउंड मैनिपुलेशन फोटो एडिटिंग सिखाने वाला हूँ, जो कि आप लोग देख सकते हो कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है। और इस फोटो को कैसे एडिट करना है बस वीडियो को देख लो, कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। यस गाइस, कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है, क्योंकि बस मैंने पीएनजी को ऐड करके बताया कि किस तरीके से ऐड करना है और जितना भी कलर ग्रेडिंग का प्रोसेस है वो लाइटरूम के अंदर, ठीक है। तो यार बहुत ज़्यादा ईजी एडिटिंग है, सच में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो वीडियो भी एकदम मस्त बनी है, तो एक बार पूरी देख लेना। So hey guys, first of all आप लोगों ने पिक्सार्ट ऐप में आना होगा और आने के बाद इस वाले बैकग्राउंड को ओपन कर देना। और ये जो बैकग्राउंड है ना मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ऑल स्टॉक बैकग्राउंड पीएनजी नाम से, तो वहाँ से डाउनलोड कर देना। एंड जैसे ही आप लोग लिंक के ऊपर क्लिक करोगे तो मेरा वेबसाइट खुल जाएगा। उसके बाद आप लोग थोड़ा सा ऊपर जाओगे ना तो पीएनजी मिल जाएगी, बट वहाँ से आप लोगों को डाउनलोड नहीं करना। ऐसा क्यों? क्योंकि यार वहाँ से डायरेक्ट डाउनलोड करने से ना क्वालिटी लॉस हो जाती है। एंड आप लोग थोड़ा सा और ऊपर जाओगे ना तो आपको एक डाउनलोड का ऑप्शन मिल जाएगा, वहाँ से डाउनलोड करना। आप लोग मेरे ड्राइव में आ जाओगे एंड वहाँ पे कोई भी क्वालिटी लॉस नहीं होगी। तो यार वहीं से डाउनलोड करना ताकि आपकी क्वालिटी भी लॉस ना हो एंड बैकग्राउंड पीएनजी आप लोगों को एकदम एचडी क्वालिटी में मिल जाए, ठीक है। अभी आप लोगों ने फोटो को ओपन करना है, मतलब बैकग्राउंड को ओपन करना है और ओपन करने के बाद गैलरी के अंदर आ जाना। और स्टॉक तो आपको पता ही है कि सब मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। अभी मैं आप लोगों को यहाँ पे एक सन वाला पीएनजी दूंगा, मतलब लाइट वाला, वाइट लाइट है, उस चीज़ को हम लोग अप्लाई करेंगे। प्लस में एक एलिफेंट वाली पीएनजी भी है, तो उन दोनों चीज़ों को अभी हम लोग अप्लाई करने वाले हैं। तो चलते हैं यहाँ से थोड़ा सा और ऊपर, ये रही लाइट वाली पीएनजी एंड ये थोड़ा सा सर्चिंग ले रहा है ना, तो इस चीज़ को भी हम लोग लेने देते हैं। एंड ये रही अपनी एलिफेंट वाली पीएनजी। यार बैटरी भी ख़त्म है, चलो इसको कोई बात नहीं, देख लेते हैं, अपनी वीडियो कंटिन्यू करते हैं। अभी हम लोग क्या करेंगे, इसके ऊपर टैप करेंगे एंड थोड़ा सा ऊपर चलेंगे ना तो यहाँ पे एक ब्लेंड का ऑप्शन मिल जाएगा, इसको स्क्रीन कर देंगे। अब ये जो एलिफेंट वाली पीएनजी है इसको साइड करते हैं। उसके बाद ये जो लाइट वाली पीएनजी है ना इसको हम लोग जस्ट कुछ इस तरीके से बड़ा कर लेंगे और अपने बैकग्राउंड पे लगाना है, तो काफ़ी अच्छा एक लाइट क्रिएट करेगा। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, अपने बैकग्राउंड पे इसको प्रॉपर लगाएंगे एंड ये काफ़ी अच्छे तरीके से सेट भी हो जाएगा। तो पहले आप लोग बैकग्राउंड को छोटा कर देना और इसको इस तरीके से यहाँ पे एडजस्ट कर देना, ठीक है। तो अभी देख सकते हो कितने अच्छे तरीके से एडजस्ट हो चुका है और ये अपने बैकग्राउंड में भी मर्ज हो चुका है, क्योंकि यार इस चीज़ को ना हमने ऐसे ही बनाया है ताकि बैकग्राउंड में मर्ज हो जाए और बिल्कुल भी फेक ना लगे। फिर से आप लोगों ने गैलरी के अंदर जाना है और इस बार आप लोग अपने मॉडल को ऐड करना, जो भी आपको रखना हो, और उसका कटआउट भी निकाल लेना। अगर आप लोगों को कटआउट निकालना नहीं आता है ना तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियो है, वहाँ से जाके सीख लेना। तो अभी आप लोग देख सकते हो मैंने दोनों पीएनजी को एक साथ कर लिया, मतलब अपने मॉडल को भी और यहाँ पे बटरफ्लाई वाली पीएनजी को भी। यहाँ पे बारी बारी हम लोग एडजस्ट करने वाले हैं। तो सबसे पहले क्या करना, आप लोग अपने मॉडल को लेकर आना और जस्ट कुछ इस तरीके से इसको यहाँ पे लगा देना, तो ये अपने बैकग्राउंड पे सेट हो जाएगा। उसके बाद ये जो बटरफ्लाई वाली पीएनजी है ना इसको हम लगाने वाले हैं। उससे पहले क्या करेंगे, इस चीज़ को डुप्लीकेट कर लेंगे ताकि हमको दो दो बार लगाना है ना, तो बार बार ऐड नहीं करना पड़ेगा। सबसे पहले आप लोगों ने चलना है और इस चीज़ को ऐसे थोड़ा सा क्रॉप कर देना। फिर ये वाला जो बटरफ्लाई वाला पीएनजी है इसको आप लोग अपने मॉडल के शोल्डर के पास कुछ इस तरीके से एडजस्ट कर सकते हो एंड इसको आप लोग अपने अकॉर्डिंग भी लगा सकते हो। तो मैं इस तरीके से लगा रहा हूँ। उसके बाद ये जो दूसरी पीएनजी हमने बनाई है इसको भी हम लोग क्रॉप कर लेंगे एंड क्रॉप करने के बाद इसको अपने नीचे एडजस्ट करना है, वो किस तरीके से करना है बता देता हूँ। सबसे पहले आप लोग ऐसे लेकर आना और इसको इस तरीके से छोटा कर देना।
ओके, और राइट पे क्लिक कर देना। इतना वर्क हमारा कंप्लीट हो चुका है। एंड इतना वर्क करने के बाद ना अभी हम लोग यहाँ पे एक थंडरस्टॉर्म की पीएनजी को ऐड करेंगे, जो कि देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगेगी। एंड इस बैकग्राउंड से मिलता जुलता एक इफेक्ट ऐड कर देंगे तो काफ़ी बढ़िया लगेगा। तो सेम अपनी गैलरी के अंदर चलते हैं और यहाँ पे उस पीएनजी को अभी मैं ऐड करके दिखाता हूँ। तो अभी क्या करना है, सबसे पहले हम लोग इसको लेकर आएंगे और इस पे आने के बाद ब्लेंड पे चलेंगे और इसको स्क्रीन कर देंगे, ठीक है। तो ये काफ़ी अच्छे तरीके से हो जाएगा। एंड इसको आप लोग इस तरीके से एडजस्ट कर देना। फिर ये वाला जो पीएनजी है कुछ इस टाइप का एंड ये थोड़ा सा ब्लरिंग है तो काफ़ी बढ़िया लगेगा। आप लोग क्या करना, इस तरीके से इसको यहाँ पे एडजस्ट करना, जो कि आप लोग देख सकते हो कितना अच्छा मर्ज हो चुका है ये अपने बैकग्राउंड से। और राइट पे क्लिक कर देना। अभी जो पिक्सार्ट का वर्क है ना वो पूरा कंप्लीट हो चुका है और हमने सारी पीएनजीज को भी ऐड कर लिया। जितना भी पीएनजीज का वर्क था हमने कंप्लीट कर लिया, अभी कोई भी वर्क यहाँ पर नहीं बचा है। तो इस फोटो के इस एरो के ऊपर क्लिक करके सेव कर लेंगे। और कलर ग्रेडिंग किस तरीके से कंप्लीट करना है मैं आप लोग लाइटरूम एप्लीकेशन के अंदर आ जाओ, उसी के अंदर बता देता हूँ। तो जैसे कि अभी आप लोग देख सकते हो हम लोग लाइटरूम एप्लीकेशन के अंदर आ चुके हैं। अभी हम लोग यहाँ पे कलर ग्रेडिंग को कंप्लीट करेंगे। तो सबसे पहले आप लोग थर्मामीटर के टूल पे क्लिक कर देना। उसके बाद टेम्परेचर का यहाँ पे एक ऑप्शन दिखेगा, इसको आप लोगों ने टू परसेंट इंक्रीज़ कर देना है एंड टिंट को कुछ इस तरीके से आप लोगों ने माइनस कर देना है। उसके बाद यहाँ पे वाइब्रेंस को कुछ इस तरीके से इंक्रीज़ कर देना, तो मैं इसको 58% रखूँगा और थोड़ा सा सेचुरेशन को भी इंक्रीज़ कर देंगे। उसके बाद आप लोग मिक्स टूल के अंदर आना और यहाँ पे जो फर्स्ट वाला कलर होगा इसके सेचुरेशन को कुछ इस तरीके से आप लोग माइनस कर देना, तो मॉडल का जो ऊपर एक्स्ट्रा कलर टोन आ चुका है वो इरेज हो जाएगा। एंड उसके बाद हम लोग इसके ल्यूमिनेंस को इंक्रीज़ कर देंगे। इतना वर्क करने के बाद आप लोगों ने सियान कलर पे आना है और इसके सेचुरेशन को कुछ इस तरीके से इंक्रीज़ करके ह्यू को भी इंक्रीज़ कर देना है। तो देख सकते हो कितना ज़्यादा अच्छा कलर आ चुका है। अभी आप इसका बिफोर फोटो भी देख सकते हो और यहाँ पे आफ्टर फोटो भी देख सकते हो कितना अच्छा कलर टोन यहाँ पे अप्लाई हो रहा है। उसके बाद लास्ट कलर पे आना और इसका जो ल्यूमिनेंस है ना कुछ इस तरीके से आप लोगों ने माइनस कर देना है एंड सेचुरेशन को कुछ इस तरीके से माइनस कर देना। आई होप गाइस आपको इतना वर्क समझ में आ गया होगा। उसके बाद ग्रीन कलर पे आना और इसका जो टेम्परेचर है ना, मतलब टेम्परेचर कह रहा हूँ मैं, यू है, इसको आप लोगों ने जस्ट कुछ इस तरीके से माइनस कर देना है 42 और सेचुरेशन को थोड़ा सा इंक्रीज़ कर देना है, ठीक है। एंड ल्यूमिनेंस को भी आप लोगों ने थोड़ा सा इंक्रीज़ कर देना है, तो मैंने नाइन परसेंट रख लिया है। फिर येलो कलर पे आएंगे, इसके सेचुरेशन को कुछ इस तरीके से माइनस कर लेना है और इसके ल्यूमिनेंस को आप लोगों ने टू परसेंट डाउन करके डन पे क्लिक कर देना है। एंड इतना वर्क करने के बाद इफेक्टिव टूल के अंदर आके यहाँ से आप लोगों ने थोड़ा सा डेज को माइनस करके थोड़ा सा क्लियरिटी को इंक्रीज़ कर लेना है। ओके, फिर ट्रायंगल टूल के अंदर आ जाना और आने के बाद शार्पनिंग को कुछ इस तरीके से इंक्रीज़ कर देना और यहाँ से थोड़ा सा नॉइज़ को भी इंक्रीज़ कर देना और कलर नॉइज़ को भी इंक्रीज़ कर देना, ठीक है। और यहाँ से आप लोग मास्किंग अपने अकॉर्डिंग इंक्रीज़ कर सकते हो, तो अभी मैं इसको थोड़ा सा इंक्रीज़ कर लेता हूँ, तो मैं 44% रखूँगा, आप लोग इतना रख सकते हो। उसके बाद क्या करना है, एक और चीज़ अभी मैं आप लोगों को बताऊंगा। तो सबसे पहले इस चीज़ को यहाँ पे डन करते हैं और अभी मैं आपको बिफोर एंड आफ्टर दिखा सकता हूँ। ये देख सकते हो बिफोर एंड यहाँ पे देख सकते हो आफ्टर, तो कितना अच्छा ज़्यादा कलर टोन यहाँ पे अप्लाई हो चुका है। उसके बाद हम लोग चलेंगे यहाँ से प्रोफाइल वाले ऑप्शन के अंदर और यहाँ पे अभी देख लेते हैं कि कौन सा कलर अपने पिक के अंदर ज़्यादा बेस्ट होगा।
तो यहाँ पे गाइस आर्टिस्ट फोर काफ़ी अच्छा लग रहा है, तो ये चीज़ हम लोग अपने पिक के अंदर अप्लाई करेंगे, बट इसका इफेक्ट बहुत ज़्यादा है तो मैं कुछ इस तरीके से माइनस कर दूंगा। इसका परसेंट आप मतलब इसका अमाउंट आप लोगों ने इलेवन परसेंट रख देना है और यहाँ से राइट पे क्लिक कर देना है ताकि हल्का हल्का इफेक्ट अपने मॉडल के पिक के अंदर आ जाए, ठीक है। तो अभी देख सकते हो कितना अच्छा इफेक्ट आ चुका है अपने फोटो के अंदर और अपना जो एडिटिंग वर्क है ना वो पूरा कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। आई होप गाइज आपको वीडियो समझ में आ गई होगी। शेयर वाले ऑप्शन के अंदर जाके ना इस फोटो को सेव कर लेना है। और मुझे पता है ये वीडियो उतना मुश्किल भी नहीं था क्योंकि यार सारा काम तो मैंने आपका ईजी कर दिया, पीएनजी दे दे के जस्ट आप लोगों ने पीएनजी को ऐड करना है और लाइटरूम में आके कलर ग्रेडिंग को अप्लाई कर देना, ठीक है। अगर आप लोगों को कलर ग्रेडिंग नहीं आता कि किस तरीके से अप्लाई करेंगे तो मैं प्रीसेट दे दूंगा, प्रीसेट पे जाना और कॉपी सेटिंग पे जाके ना उसको पेस्ट कर देना। अगर वो भी नहीं आता ना आप लोगों को किस तरीके से करना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है हाउ टू यूज़ प्रीसेट, उस पर क्लिक करोगे तो आपको पता चल जाएगा, ठीक है। और कोई भी आपकी डिमांड या फिर कोई प्रॉब्लम है ना तो कमेंट सेक्शन में लिख देना, वहाँ पे मैं आपका रिप्लाई कर दूंगा। और ऐसी वीडियोस के लिए यार चैनल को सब्सक्राइब कर लो। और अगला पोस्ट गाइस मैं एस्थेटिक के ऊपर लेकर आऊँगा और आपको तो पता ही है कि आप लोग कितना ज़्यादा सपोर्ट कर रहे हो आज के टाइम में एस्थेटिक को। तो गाइस ऐसे ही सपोर्ट करते रहो, मैं अच्छा अच्छा ट्यूटोरियल आप लोगों के लिए लेकर आता रहूँगा, ठीक है।